आज मुंबई कॉंग्रेस की ओसे आजाद मैदान में नोट बंदी की खिलाब ब्लैक डे मनाये गया इस मौके पर कॉंग्रेस अध्यक्स संजैनी रुपन जी और कॉंग्रेस के जेस्ट नेता एंपी एकनाज जी गायपड माजी समाजिक न्याय मंतरी चंदरकात हंडोरे जी माजी आमदार, मधु चवहान, माजी आमदार, चलंजी सप्राव यूवक कॉंग्रेस अध्यक्स गनेश यादव जी और कॉंग्रेस के कई नेतागर्ण और नगर सेवक मौझूद थे सिर्फ द्रामा कर रहा है ना टक कर रहे ब्रस्टा चार के खिलाप न तो भारतिय जनता पार्टी है न पुर्धान मंतरी हैं, काले जन के खिलाप न पुर्धान मंतरी हैं और नहीं बीजेपी है काला धन पर बढ़ा है ब्रस्टा चार और बढ़ रहा है पहने तो 500,000 के नोट में लोग रिश्वत मांगते थे आजकल 2,000 के नोट में लोग रिश्वत मांगते थे जाकि मिरी अधिकारियों से अधिकारियों से जो लोग काम करा तो उनसे पुछिए का भाई मोधी जी के राज में, बीजेपी कराज में का चल रहा है संजे निरुपम जी का कहना था कि नोट बंदी और GST में BJP सरकार फेल हो गई है और भष्टाचार में लिफ्ट हो गई है जिस तरह परधान मंतरी मोदी जी ने 8 नवंबर को ताली वजा कर 500 और 1000 के नोटों को कागज के टुकड़े खे इसी तरह हमें आने वाले वक्त में इसी ताली से उनका सफाया करना है केमरमन संदीप एसाथ विक्रम सिंध कुंदीर, SCN TV News, Mumbai